कॉंग्रस नेता पवन खिडा ने गुजरात चुनाव की घोशना के बाद चुनावाईयों को राजनितिक टिपणियां ना करने की नसीहत दे डाली साथी गुजरात चुनाव की तेरे कोणी ये चुनावती को लेकर पवन खिडा ने जवाब दिया जवाब में क्या कहा वो हम आपको दिखा रहे हैं कोई भी संस्ता लोकतंत्र में सवालों से नहीं बचना चाहिए उसको जवाब देने चाहिए कोई निशाना किसी पर नहीं साध्रा कोई किसी पर हमला नहीं बोल रहा सवाल पूछ रहे हैं और सवाल जायज हैं आज सवाल पूछे गए थे चुनाव आयोग ने साफ कर दिया कि स्वतंतर निस्पक्ष और पारदर्सी चुनाव सुनिशित किये जाएंगे और इसी के साथ उन्होंने ये भी कहा कि ये सवाल उठाए जाते हैं जब EVM उनके फिवर में निर्णे सुनाती हैं तब EVM सही होती है इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि थर्ड अंपायर का उप्सन उनके पास नहीं है इस तरह की रादनितिक बयान बाजी से बचना चाहिए चुनाव आयोग को सवाल पूछें उसके जवाब दीचे हम तो पूरी उम्मीद करते हैं आपसे हमें आशा है कि निश्पक्ष रहेंगे आप चुनाव की तिथी घोशित करते वक्त निश्पक्षता नहीं दिखी हिमाचल की तिथी आपने घोशित की उसके बाद 20-25 दिन का समय आपने प्रधान मंतरी को दिया कि वो गुजरात में जाएं अलग-अलग कारिकरम करें सरकारी खर्चे पर राजनितिक कारिकरम करते रहें यहां तक की मोर्भी दुखानतिका का राजकिय शोक भी तीन दिन बाद किया गया दुखानतिका के यह तो स्थिती है तो यह जो गुजरात का चुनाव अनांस हुआ है क्या इसको लेकर तयार यहां कॉंग्रेस पार्टी की और क्या जवावी पलटवार आप तयार कर रहें है वो कहीं चुनाव प्रचार में दिखने ही रही है ये आरोप लग रहे है आप एअरपोर्स से उतरे ही जिसको हमने काम नहीं दिया होगा आम आद्मी और भी ब्युजेपी के पास पैसा बहुत है तो जाहिर सी बात है वो टीवी पे बहुत सारे विग्यापन देते हैं हम इतना पैसा नहीं खर्च कर सकते हैं, हम जो कर सकते हैं, हम क्या कर सकते हैं? हमारे कार्यकरता गाउव देहात हर घर में, हर दर्वाजे पे दस तक हमारे कार्यकरता ने दी है गुजरात में. गुजरात में मुकाबला सीधे सीधे बीजेपी और कॉंग्रेस के बीच में है तीसरा कौन मीडिया दिल्ली का लाना चाहता है वो आ नहीं पा रहा उनफॉर्चनेटली लेकिन हम यह सवाल जरूर पूछेंगे वो क्या मुद्दे है जिनके आधार पर यह दावा कर रहे हैं कि हम इस बार सत्ता में आ रहे हैं कॉंग्रिस के जो संकल्प दिये हैं गुजरात के लोगों को, वो संकल्प लोगों को समझ में आ रहे हैं, वो बेरोजगारी भत्ते का संकल्प हो, तीन सो यूनिट बिजली फ्री करने का संकल्प हो, गैस सिलिंडर पांच सो रुपे देने का संकल्प हो, या ठेकेदारी प्र इनिशित तोर पर ये मुकाबला काफी महतून रहेगा लिहाजा इस पर तमाम निगाही लगी हैं। कैमरामेन वीजबरी के साथ प्रदिप कुमार टूटर न्यूज दिली